दोस्तों, गोदरेज एक ऐसा भारतीय कंपनी है जिसके बारे में लगभग सभी जानते हैं, पर ज्यादातर लोग मानते हैं कि गोदरेज कंपनी भारत में अलमारी, फ्रिज जैसे ही चीजों का निर्माण करता है। काफी कम लोग ही जानते हैं कि गोदरेज इन सामानों के अलावा भी कई तरीके के हथियार रिलेटेड इक्विपमेंटों का भी निर्माण करता है। इवन दोस्तों, भारत के जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसके भी कई सारे हिस्से का निर्माण गोदरेज कंपनी के तरफ से ही किया जाता है। और दोस्तों, अब ब्रह्मोस जैसे मिसाइलों के बाद गोदरेज कंपनी के तरफ से भारत के और एक महत्वपूर्ण हथियारों के ऊपर काम शुरू कर दिया गया। दोस्तों, ये महत्वपूर्ण हथियार है भारत के द्वारा बनाया हुआ पहला इंडिजीनियस इंजन। आप लोगों को पता ही होगा कि भारत कई सालों से कावेरी इंजनों को बनाने का प्रयास कर रहा है, लेकिन भारत को लगातार इस प्रयास में विफलता ही मिला है। और दोस्तों, इन्हीं विफलताओं के कारण भारत के जो एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट है ये डिले भी हो रहा है और अन्य देशों के ऊपर डिपेंडेंट भी है। पर दोस्तों, कुछ महीने पहले प्रॉपर कावेरी इंजन नहीं, कम से कम इसके एक ड्राई वेरिएंट को लेके भारत को सक्सेस मिला। आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से कुछ महीने पहले मैं जानकारी दिया था कि किस तरीके से ड्राई कावेरी इंजन के सफलतापूर्वक परीक्षण को रशिया में अंजाम दिया गया। और दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि इन ड्राई कावेरी इंजनों के निर्माण का काम गोदरेज कंपनी की तरफ से शुरू कर दिया गया है। दोस्तों, हाल ही में डीआरडीओ के एरोनॉटिकल सिस्टम के director general doctor Tracy Thomas की तरफ से गोदरेज एंड बॉयज फैसिलिटी में जो ड्राई कावेरी इंजनों के मैन्युफैक्चरिंग का काम को अंजाम दिया जाएगा उसका प्लांट का इनोग्रेशन किया गया। और दोस्तों, इस इनोग्रेशन प्रोसेस के दरमियान गोदरेज कंपनी के भी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नायरिका होलकर भी प्रेजेंट थे। और दोस्तों, सितंबर 2022 में ही defence research and development organisation के तरफ से गोदरेज एरोस्पेस कंपनी को ड्राई कावेरी इंजन के आठ मॉड्यूल्स को बनाने को लेकर कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ड्राई कावेरी इंजन असल में कावेरी इंजनों के 48 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले एक ऐसा वेरिएंट है जिसमें आफ्टर बर्नर सेक्शन नहीं होगा। और ये 48 किलोन्यूटन वाले इंजनों का इस्तेमाल असल में इंडियन एयरफोर्स के लिए बनाए जाने वाले अनमैन स्ट्राइक एयरक्राफ्ट और अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकलों में किया जाएगा। मतलब दोस्तों, ये आने वाले समय में भारत के जो ड्रोन है उसके मेन इंजन के रूप में इस्तेमाल होगा। अब दोस्तों, गोदरेज एरोस्पेस की तरफ से ये भी कंफर्म किया गया है कि ये जो ड्राई कावेरी इंजनों के मैन्युफैक्चरिंग का काम को अंजाम दिया जा रहा है, इसे कंप्लीट करके साल 2023 के अंत में या साल 2024 के शुरुआती समय में कंपनी की तरफ से ड्राई कावेरी इंजनों को डीआरडीओ के हवाले किया जाएगा। आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि कुछ दिन पहले ही इन ड्राई कावेरी इंजनों को रशिया के एक टेस्ट फैसिलिटी में हाई ऑल्टीट्यूड टेस्ट से गुजारा गया था और टेस्ट का जो रिजल्ट है उसे लेके डीआरडीओ काफी अधिक सेटिस्फाइड भी है। हालांकि रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि डीआरडीओ के तरफ से ड्राई कावेरी इंजनों के कुछ और लंबे टेस्ट भी किया जा सकता है और शायद ये टेस्ट भी रशिया में अंजाम दिया जाए। दोस्तों, यहाँ पे ड्राई कावेरी इंजन जो फिलहाल भारत की तरफ से डेवलप किया गया है, ये भारत के इंजन डेवलपमेंट में एक बहुत बड़ा सक्सेस है, क्योंकि इसके बाद एक आफ्टर बर्नर सेक्शन को अगर भारत की तरफ से सक्सेसफुली डेवलप कर लिया जाए तो ये एक लो थ्रस्ट वाले आफ्टर बर्नर टर्बोफैन इंजन में परिवर्तित हो सकता है, जो बड़े आकार के एयरक्राफ्ट तो नहीं लेकिन कम से कम छोटे आकार के ट्रेनर एयरक्राफ्टों के लिए पर्याप्त होगा। इवन कुछ रिपोर्टों में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि शायद ऐसे आफ्टर बर्नर वाला ड्राई कावेरी इंजनों का इस्तेमाल H L F T forty two जैसे लीड इन फाइटर ट्रेनर एयरक्राफ्टों में किया जाए। हालांकि लीड इन फाइटर ट्रेनर के ओवरऑल वेट जो बताया जा रहा है उसके मुताबिक शायद ये इंजन इसमें इस्तेमाल ना हो, लेकिन कुछ अन्य एयरक्राफ्टों में एटलीस्ट इसके इंजन के इस्तेमाल का संभावनाएं हैं। हालांकि दोस्तों इससे भारत को एक ऐसे नॉलेज हासिल होगा जिसका इस्तेमाल करके आने वाले समय में इसके अधिक थ्रस्ट वाले वेरिएंटों को भी तैयार किया जा सकता है। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि कई दशकों के कावेरी इंजनों के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट किया गया था उसके सक्सेस के रूप में भारत को Dry Kaveri Engine मिला है और Dry Kaveri Engine ही भारत के लिए अन्य इंजनों के डेवलपमेंट का रास्ता खोलेगा। दूसरी तरफ दोस्तों ये इंजनों को टेस्ट करने के लिए जो लगातार रशिया में ले जाया जा रहा है ये भी एक चिंता का बात बना हुआ है, क्योंकि हर बार अगर इंजनों के टेस्ट के लिए रशिया में इसे ले जाया जाता है तो इससे इंजनों के डेवलपमेंट के जो टाइम पीरियड है वो भी लंबा खींचते जाएगा और साथ ही साथ ये खर्चा भी बढ़ाएगा। इवन रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के दरमियान इन इंजनों के टेस्ट में भी कुछ डिले हुआ था। हालांकि ये डिले नहीं होता अगर भारत के पास एक फ्लाइंग टेस्ट बेड एयरक्राफ्ट या फिर कहे तो चार इंजन वाला एक ऐसा एयरक्राफ्ट होता जो इंजनों के टेस्ट के लिए इस्तेमाल हो सके। दोस्तों रशिया में भी इंजनों के टेस्ट के लिए इल्यूजन 76 एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जाता है और भारत के पास भी ऐसा एयरक्राफ्ट है। इवन अगर दोस्तों इंडियन एयरफोर्स के बेड़े से इल्यूजन 76 एयरक्राफ्टों को ना इस्तेमाल किया जाए तब भी एयर इंडिया के पुराने चार इंजन वाले एयरक्राफ्टों को एज ए टेस्ट बेड के रूप में कन्वर्ट किया जा सकता है या फिर आवश्यकता पड़ने पर किसी अन्य देश से भी ऐसे पुराने एयरक्राफ्ट को खरीद के उसे टेस्ट बेड एयरक्राफ्ट में कन्वर्ट किया जा सकता है। भारत आने वाले समय में 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों का डेवलपमेंट करेगा और उसके बाद इसके बेस में और भी अन्य इंजनों का डेवलपमेंट होगा और हर बार इंजनों के टेस्ट के लिए अगर अन्य देशों में इसे ले जाया जाता है तो ये प्रोजेक्टों को लंबा डिले करेगा। इवन भारत के रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर भी इसके कारण असर पड़ेगा। कुल मिला के दोस्तों मेरा मानना यह है कि डीआरडीओ और गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट को अब एक फ्लाइंग टेस्ट बेड के रूप में एयरक्राफ्ट देना चाहिए, जिससे कि भारत में इंजनों के डेवलपमेंट के प्रोसेस को और आसान किया जा सके और जल्द से जल्द नए से नए इंजनों का डेवलपमेंट किया जा सके।